Hello everyone, क्या खादी एक regular कपड़ा है? क्या खादी सिर्फ cotton से बनता है? क्या खादी एक hand-loaf fabric है? जातर लोगों की तरहां मेरे भी दिमाग में खादी आते ही nationalism, freedom, struggle और महात्मा गांथी दिमाग में आते हैं बट इस वीडियो के लिए जब मैंने research करनी चालू की फैबरिक एक्सपर्ट से बात किया और खादी के शोरूम गया then I realized what a wonderful fabric इस खादी इस अपने unconventional topics को cover करने की इस मुहिम को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे खादी के बारे में और समझेंगे उसके different aspects को Hello and welcome to my channel Style for Lifestyle मेरा नाम है कनिश्क और मैं लाता हूँ lifestyle से related different videos like personal styling, current fashion, hotel, restaurant की visit और lifestyle के बारे में interesting information So let's start today's video खादी को खदर भी कहा जाता है ये एक hand woven natural fiber का cloth है जिसे सेकोडों सालों से Indian subcontinent में यूज़ करते हैं इंडिया के अलावा पाकिस्तान, बांगलादेश, श्रीलंका में इसे extensively यूज़ किया जाता है British government industry के लिए raw cotton एक समय अमेरिका से आया करता था बट after the American civil war वहां से cotton की supply disrupt होने लगी Britain ने raw cotton इंडिया से इंपोर्ट करना चानू किया वो इंडिया में उगाया हुआ raw cotton इंपोर्ट करने लगे, कम कोस्ट में उसके कपडे बनाके फिर से इंडिया भेजने लगे at a higher cost और independence के पहले, it was very difficult for Indians कि वो इतने महेंगे रेट में कपडे खरीबे foreign clothing को bycott कहने के लिए 1920s में महात्मा गांधी ने खादी movement चालू किया और इस तरीके से खादी, स्वदेशी movement और freedom circle का एक बहुत important aspect बन गया What is खादी? क्या होता है खादी? A fabric that is hand spun and hand woven is termed खादी हाँच से काता और बुना हुआ fabric खादी कहनाता है लोगों को यह लगता है कि खादी सिर्फ cotton का बनता है और cotton का बना हुआ खादी ही खादी कहनाता है but actually that is not the case अगर silk को उस तरीके से बनाया जाए तो वो silk खादी कहनाता है अगर wool को ऐसा बनाया जाए तो वो woolen खादी कहनाता है तो उनको ये लगता है कि खादी और लिनन सेम होते हैं, लेकिन इनमें बहुत अंतर होता है, the biggest difference is, जहाँ खादी किसी भी फैब्रिक से बनाया जा सकता है, लिनन सिर्फ फ्लेक्स प्लांट के फाइबर को यूज के जाता है, जिसे हम अलसी कहते हैं, अलाकि देखने में दोनों का लुक सेम होता है, लिकिन अगर आपको इनके बीच का difference पता करना है, तो इनको एक बार light में देखिए, खादी जादा transparent होता है, तो पूरे फैबरिक में खादी की डेंसिटी चेंज होती है, कहीं वो थोड़ा पतला होता है, कहीं वो थोड़ा मोता होता है, and this is a golden rule of understanding the difference between a खादी and a Lillian cloth. Quality and Features of खादी, As compared to any other cloth, खादी कहीं जाला soft और porous होता है, इसलिए पसीना बहुत अच्छे से absorb करता है, and gives a well-ventilated feel, और इसका texture इतना unique है, कि ये गर्मी के समय में थोड़ा सा ठंडा हो, और ठंड के समय में थोड़ा गरम रहता है, that is the reason कि Indian subcontinent में, जहां गर्मी, वर्सात, ठंड और उमस होते हैं, वहाँ पे this becomes a very easy fabric to wear, और इसकी एक बहुत अच्छी बात है, that unlike other fabrics, या synthetic कपड़ों के, it is very skin friendly, इसलिए इसे पहने के बाद, skin में irritation में होता, and these are the reasons, इसे इतना पसंद किया जाता है, eco-friendly पर manufacturing process, चुँकि ये completely handmade है, इसलिए इसमें electricity यूज नहीं होते है, और चुँकि ये fully natural fabric है, इसलिए इसे process करने में ना ज़्यादा color का यूज होता है, जहां पर एक regular fabric के एक मीटर को बनाने के लिए, 56 liters पानी का यूज होता है, वहीं खादी के एक मीटर को बनाने के लिए, इसलिए सिर्फ 3 liter पानी यूज होता है, जहां तक के हमः ही तिरंगे की बात है, जहां तक के हमारी तिरंगे की बात है, आट यहलों से रखने सबीघंते हूंचे कि तिरंगा सिर्फ खादी की कपड़े से ही बना ज़ेह, यासा ना करने पे, इन परेड़ने एक नागे इन परेंगे इन डाइट राज फ्यू एसे रही आड़ा जिए लिए थे पैज़ा हैं परेंचिए मुखल जी रिटू कुमार रोहिद बाल काफी एक्स्टेंसिवली कादी को यूस कर रहे हैं अपनी क्रीशिंस बनाने के लिए And that is the reason in the year 2019, Khadi की sale preceding 5 years में सबसे ज़ादा थी 2019 में Khadi की sale 28% से ग्रोगी, जो की पिछले 5 साल की ग्रोग से कहीं ज़ादा थी और उस साल Khadi से revenue 3,000 करोड का आया, which is highest in last many years किसी भी फैब्रेक के उपर मैंने पहली बार कोई वीडियो बनाया है Please let me know आपको ये concept, इस वीडियो के details और मेरा delivery style कैसा लगा If you like it, please subscribe to my channel और इसको उन लोगों के साथ share करें और इंटेस्टी को सी वीडियोस on related topics And thank you so much for watching this video Take care and stay stylish